अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, क्लास सेवन अपनी English Grammar की बुक देखें, English Grammar and composition. Students, इसमें हम लोग अपना फाइनल का सिलेबस कंप्लीट करेंगे। तो फाइनल के सिलेबस में सबसे पहले चैप्टर्स चेक कर लें। कंटेंट्स में देखिए सभी लोग मेरे साथ यहाँ इंडेक्स में lesson number twenty two, lesson number 25 और लेसन नंबर 29। लेसन नंबर 22 है use of it, lesson number 25 है imperative sentences, lesson number 29 है essay writing. Lesson number 22 use, ये तीनों ही चैप्टर्स हम लोग एक पार्ट में पढ़ेंगे, पार्ट नंबर 5, ठीक है। तो, अ, ये निकालें सबसे पहले lesson number 22 use of it, page number है 56। यहाँ जाएं, पेज नंबर है 56, लेसन नंबर 22 और लेसन नेम क्या है, यूज़ ऑफ इट, यानी कि यहाँ पर हम इट का यूज़ करना सीखेंगे कि इट का यूज़ कहाँ कहाँ और कैसे करना है, ठीक है। तो एक्सरसाइज में देख लेते हैं, कह रहे हैं ट्रांसलेट इनटू इंग्लिश, इसको हमें किस में ट्रांसलेट करना है, इंग्लिश में ट्रांसलेट करना है, हिंदी में गिवन है इंग्लिश में करना है। फर्स्ट सेंटेंस है बाहर अंधेरा है, तो इट इज़ डार्क, बाहर मीन्स आउटसाइड। क्या कल मौसम सुहावना था, क्वेश्चन कर रहे हैं तो हम लास्ट में क्वेश्चन मार्क लगाएंगे, और क्वेश्चन मार्क के लिए हम ये जो हेल्पिंग वर्ब यूज़ कर रहे हैं इसका हम स्टार्ट, स्टार्टिंग पहले से करेंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा was the weather pleasant yesterday, यानी कि था, यानी कि गुजरा हुआ कल। कल गर्मी नहीं होगी, it would not be hot today, कल गर्मी नहीं होगी, it would be not, sorry tomorrow नहीं होगी, है ना, कल के लिए कह रहे हैं। क्या आज गर्मी नहीं है, it is not it hot today. क्या परसों सर्दी होगी, will it be cold day after tomorrow, यानी क्या जाने वाला कल है उसमें क्या सर्दी होगी। अब 2 बजे हैं, इट इज़ टू ओ क्लॉक, कितने बजे हैं, 2। नेक्स्ट है क्या कल रविवार था, वॉज इट संडे यस्टरडे। कल वर्षा होगी, इट विल रेन टुमारो। बाहर अंधेरा क्यों है, why is it dark outside, बाहर मीन्स आउटसाइड। आज ठंड है, इट इज़ कोल्ड टुडे, आज के लिए टुडे। फरवरी का महीना था, तो इट इज़, uh, एक सेकेंड, इसमें एक सेंटेंस रह गया, देखिए फरवरी का महीना था, ये हो जाएगा it is the month of, it is the month of February, ठीक है। यह है हमारा सेंटेंस 11। अब नेक्स्ट है, अब 2 बजे हैं, इट इज़ 2 ओ क्लॉक। आज क्या, आज सोमवार है, तो it is, sorry, is it Monday today. आज क्वेश्चन मार्क, जहाँ जहाँ क्वेश्चन किया गया वहाँ हम क्वेश्चन मार्क लगाएंगे, ठीक है। आज ठंड नहीं है तो is, it is not cold today. क्या वहाँ गर्मी थी, क्वेश्चन कर रहे हैं तो वॉज इट हॉट देयर। ये मोस्टली क्वेश्चन सेंटेंस जो थे उन सभी में हमसे यहाँ पर क्या किया गया था, क्वेश्चन किया गया था, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाएगा हमारा question mark. Next page number, lesson number 22 और नेक्स्ट चैप्टर मैंने आपको बताया था लेसन नंबर 25, पेज नंबर है 80। तो पेज नंबर 80 पर आएँ, पेज नंबर 80, लेसन नंबर 25, लेसन नेम है इंपेरेटिव सेंटेंसेस। इंपेरेटिव सेंटेंसेस को इसमें हमें, आ, इंपेरेटिव सेंटेंसेस पढ़ेंगे, सिंपल सेंटेंसेस जो होते हैं, ठीक है। तो इसमें देख लेते हैं क्या एक्सरसाइज है। एक्सरसाइज है फर्स्ट है इसमें ट्रांसलेट इनटू इंग्लिश, इसको किसमें ट्रांसलेट करना है, इंग्लिश में। फर्स्ट है कृपया मुझे पानी दीजिए, तो हिंदी में गिवन है, इसको हिंदी इंग्लिश में करना है। यहाँ आपको हिंदी में गिवन है, इसको इंग्लिश में करना है, ठीक है। सॉरी, इंग्लिश में गिवन है, हिंदी में करना है। तो ये आप लोग होमवर्क में करेंगे और ये जो है वो मैं आप लोग को ऊपर वाला एक्सप्लेन कर रही हूँ हिंदी टू इंग्लिश। कृपया मुझे पानी दीजिए, तो प्लीज़ गिव मी वाटर। सड़क पर कभी मत दौड़ो, तो सड़क को क्या कहते हैं, रोड। दौड़ने को रन, मत नहीं कह रहे हैं तो नेवर, तो सड़क पर कभी मत दौड़ो, कभी नहीं के लिए हम यूज़ करते हैं नेवर, तो never run on the road. उसे मत बुलाइए, डोंट कॉल, डोंट, डोंट हो जाएगा, डोंट कॉल हिम। दांत साफ कर लो, ब्रश टीथ। अगर आता दा-, अपने दांत साफ कर लो तो ये होता है ब्रश योर टीथ। यहाँ पर सिर्फ गिवन है दांत साफ कर लो, तो हम लिखेंगे ब्रश टीथ। गरीबों की सहायता करो, हेल्प दी पुअर, ठीक है, पुअर्स गरीबों की, ठीक है। इसी तरह से यहाँ आपको ये हिंदी में गिवन है डू नॉट प्ले देयर, तो यहाँ नहीं खेलो, तो इसको आप लोग यहाँ पर कंप्लीट करेंगे। Do not, do not abuse any, anybody, please do not disturb me, never do any wrong, कभी कुछ गलत नहीं करो। Kindly write me a letter, please मुझे एक लेटर लिख कर दो, ठीक है, कृपया, काइंडली कहते हैं कृपया को। तो यहाँ पर आप इसको कंप्लीट करेंगे। नेक्स्ट जो है वो है एसे राइटिंग। देखिए एसे जो स्टूडेंट्स हैं page number part lesson number 29, page number है एट्टी, 87, तो पेज नंबर 87 निकालें। पेज नंबर 87 पर एसे गिवन है, तो यहाँ पर भी हम लोग क्या शो करेंगे, पार्ट नंबर। देखिए मैंने इसको आपको पार्ट नंबर 3 में भी पढ़ाया था और अब ये हम लोग का क्या है पार्ट नंबर 5 में भी इसी हमने ऐसे पढ़ने हैं। पार्ट नंबर 3 में जो हम लोगों ने पहले कंप्लीट किए थे पी टू में, उसमें क्या थे आपको मैंने ये स्टार्टिंग की 2 दिए थे, ठीक है। अब फाइनल के लिए जो ऐसे आप लोगों को प्रिपेयर करने हैं वो यहाँ आ जाएँ पेज नंबर 88 पर। एक है आपका होली, ठीक है, ये क्या है होली जो है ये आपका है पार्ट नंबर 5 में, ठीक है स्टूडेंट्स। और नेक्स्ट जो है आप इसमें से लेंगे अ क्रिकेट मैच, ये है पेज नंबर 89। तो ये टू ऐसे जो हैं ये आप लोग को अपने एग्जाम के लिए प्रिपेयर करने हैं, पार्ट नंबर 5, ठीक है। दोनों में से एक कर सकते हैं, ऑप्शन, ऑप्शन में होंगे तो आप दोनों में से कोई भी जो आपको इजी लगे उसको कंप्लीट करेंगे, ठीक है। फर्स्ट क्या है इसमें, आ, होली यानी अ फेस्टिवल ऑफ कलर्स, और सेकंड है अ क्रिकेट मैच, पार्ट नंबर दोनों ही 5 में है, ठीक है। ये हम लोगों ने अपने पी उसमें पार्ट नंबर 3 में भी कंप्लीट किए थे, अब हमें ये दोनों किए थे, ये नहीं पढ़ने हैं, नेक्स्ट ये वाले दोनों पढ़ने, दोनों में से कोई भी एक, ठीक है। बस यही तीनों चैप्टर्स हम लोग को इसमें कंप्लीट करने हैं। यहाँ पर हम लोग अपना लिख लेंगे S A two, S A two कह सकते हैं या फिर फाइनल कोर्स कंप्लीटेड, ठीक है, पेज नंबर 89 पे। तो ये 3 चैप्टर्स हम लोग को अपने एग्जाम के लिए प्रिपेयर करने हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। Thank you.